Module 107, Treatment for Separation Anxiety Disorder. Now we will talk about the play therapy. Uh, जिस तरह हमने बहुत दफ़ा डिस्कस की है कि प्ले थेरेपी जो है वो एक ऐसा मोडालिटी ऑफ ट्रीटमेंट है जिसके अंदर बच्चे को जो अपने इमोशंस हैं उनको एक्सप्रेस करने का टाइम मिलता है, ठीक है। और उसको इसमें हम एक ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड करते हैं जहाँ पर वो डिफरेंट प्लेस की मदद से, जो कि डायरेक्टिव भी हो सकते हैं और इनडायरेक्टिव भी हो सकते हैं, अपने इमोशंस, अपनी एंजाइटीज़, अपनी टेंशन्स को एक्सप्रेस कर सके ताकि उसको रिलीफ भी मिले, उसका कथारसिस भी हो और हम भी अंडरस्टैंड कर सकें कि बच्चे के अंडरलाइन एक्चुअल में कॉन्फ्लिक्ट क्या चल रहा है, ठीक है। तो जब हम प्ले थेरेपी की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहली चीज़ जो है वो हम किस चीज़ की बात करते हैं कि जब भी एक बच्चा एंजाइटी डिसऑर्डर के साथ आता है तो चूँकि उसको प्रॉब्लम होता है कि वो अपने पेरेंट्स से सेपरेट नहीं हो पाता, तो इसलिए बहुत मुश्किल होता है कि आप उसको उसकी मदर के बगैर सेशन में बिठाएं। तो सबसे पहली चीज़ जो है वो आपने उसके साथ क्या करना है, आपने उसके साथ थेराप्यूटिक रिलेशनशिप बिल्ड करना है। अब वो थेराप्यूटिक रिलेशनशिप बिल्ड करने के लिए you can use different strategies. आप उसको डिफरेंट उसको टॉयज़ दे सकते हो जिसकी हेल्प में हेल्प से वो अपने घर का जो जितने भी पैरामीटर्स हैं उनको एक्सप्लेन कर सके, उसकी मदर को अपने साथ बिठा सकते हो ताकि आपका एक जो पॉजिटिव रिलेशनशिप है वो बिल्ड हो जाए और बच्चे का जो ट्रस्ट है वो आप पर बिल्ड होना शुरू हो जाए। उसके बाद जो डिफरेंट उसके टॉयज़ हैं उनकी हेल्प से हम उसको कोशिश करते हैं कि जो भी इमोशंस हैं, यानी जो भी फियर्स हैं उसके अंदर जिसको वो बच्चा रिप्रेस कर रहा है वो एक्सप्रेस करे। वो एक्सप्रेशन जो है वो किस तरह होगा, वो डिफरेंट जो करेक्टर्स हैं वो आपस में बात करेंगे और वो जिस तरह अगर कोई उसने घर का एनवायरनमेंट बनाया है, स्कूल का एनवायरनमेंट बनाया है तो वहाँ पर क्या हो रहा है, दैट्स ऑल के जो वो एक्सप्रेस करेगा। तो इस तरह जो उसके इमोशंस हैं वो उन आ, उस प्ले के थ्रू जो है वो एक्सप्रेस होना शुरू हो जाएंगे। इसी तरह ट्रांसफरेंस, ट्रांसफरेंस को मैनेज करने की ज़रूरत क्यों पेश आती है, क्योंकि जैसे अभी मैंने आपको पहले भी बताया कि सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर में ये बड़ा मुश्किल होता है कि आप बच्चे को अकेले पेरेंट के बगैर जो है वो बिठाओ। अगर आप उसको बिठाने की कोशिश करोगे इन एनी वे तो इट माइट पॉसिबल कि उस बच्चे की नेगेटिव ट्रांसफरेंस जो है वो आपकी तरफ डेवलप हो जाए। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि बच्चे की नेगेटिव ट्रांसफरेंस जो है वो डेवलप अगर हो जाए तो फिर उसको मैनेज करना पड़ता है, ठीक है, ताकि जो आपका रिलेशनशिप है वो उसके साथ बिल्टअप हो और वो फिर स्मूथली जो है वो मूव करना शुरू कर दे। या।
अगर वो बहुत पॉजिटिव ट्रांसफरेंस डेवलप कर लेता है और वो फिर आपसे सेपरेट होने के लिए तैयार नहीं होता, तो ये भी प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट करेगा। तो we need to be see कि जो ट्रांसफरेंस अगर ड्यूरिंग द सेशन डेवलप हो गई है तो उसको कैसे हमने डील करना है। फिर हम बात करते हैं attachment and conflict in therapy की। That is very much related with the transference, ठीक है। यानी अगर वो नेगेटिव ट्रांसफरेंस है तो डेफिनेटली वो कॉन्फ्लिक्ट डेवलप हो जाएगा, अगर वो पॉजिटिव ट्रांसफरेंस है तो डेफिनेटली वो अटैचमेंट बिल्ड हो जाएगी। तो आपको इन दोनों चीज़ों को जो है वो मैनेज करके चलना है ताकि कोई ऐसा प्रॉब्लम ना हो जाए जिसकी वजह से जो थेरेपी का प्रोसीजर है उसको रोकना रोकना पड़े। फिर जो लास्ट चीज़ है वो क्या आती है, वो सेल्फ ग्रोथ की आती है। यानी जब हम इन सारी स्टेजेस से बच्चे को मूव करा लेते हैं तो फिर बच्चा अल्टीमेटली इस चीज़ को आ, समझने के आ, के काबिल हो जाता है कि what actually thing was creating a problem for him or her, ठीक है। Either it is because he has so much uh, fearful thoughts about her mother, uh, or yeah either he is watching some TV dramas which are like reflecting these things। तो इस तरह के जो एक्सप्रेशंस हैं या उसके एनवायरनमेंट में कोई उसको इस किस्म की बातें कह रहा है व्हाट एवर सो, तो जो भी उसके अंदर की इनसिक्योरिटीज़ होती हैं वो उसमें से बाहर आ जाती हैं। और फिर एंड में जब है हम सेशन को टर्मिनेट करते हैं, डेफिनेटली ये ओवरनाइट नहीं होता, it is a very long process और ये बहुत ग्रेजुअल होता है। यूजुअली जब हमारे पास पेरेंट्स आते हैं तो दे रियली वांट कि उनका बच्चा जो है वो अगले दिन ही ठीक हो जाए और अगले दिन ही स्कूल जाना शुरू कर दे, तो इट कुडंट बी पॉसिबल। तो we need to be psycho educate the parents कि इट विल टेक टाइम और उनको परसिस्टेंस के साथ uh, जो है वो सेशंस में आता रहना पड़ेगा। Thank you.